What the fuck?
Movie की शुरुआत में शहर से बाहर एक पीटर नाम का आदमी एक मैंगोलिया नाम की लड़की से लिफ्ट मांगता है, जिस पर वो लड़की उसे लिफ्ट दे देती है। गाड़ी में बैठने के बाद वो आदमी पीटर रिवॉल्वर दिखाकर उसे डराने लगता है। वो उसे गाड़ी किसी सुनसान जगह पर रोकने को कहता है और डरी सहमी मैंगोलिया उसकी बात मान लेती है। तब पीटर उससे जबरदस्ती और बदतमीजी करने लगता है। वो उसे डरा धमकाकर रिलैक्स हो जाता है। तभी मैंगोलिया पीटर पर अटैक करके उसे मार देती है। वो उसको एक बड़े से बैग में भरकर अपनी गाड़ी में डाल लेती है और वो खूबसूरत लड़की मैंगोलिया अपनी शहर की तरफ निकल पड़ती है और थोड़ी देर बाद वो अपने घर पर पहुंच जाती है और अंदर से आंटली आकर बोलती है, तुम आ गई मंगोलिया, मैं कब से तुम्हारा वेट कर रही थी। उसके बाद मैंगोलिया उस आदमी के बारे में आंटली को बताती है और अंदर चली जाती है। उसके बाद आंटली अपने मंदबुद्धि नौकर टेरी को बुलाती है और उसे गाड़ी पार्क करने का कहती है। उसके बाद टेरी गाड़ी को गैराज में और पीटर की लाश को बेसमेंट में फेंक देता है। और दूसरी तरफ हम एक लड़की फोन को देखते हैं जो होटल में मीट की डिलीवरी का काम करती थी। वो होटल के ओनर को कहती है कि मुझे उम्मीद है कि हर बार की तरह आंटली का मीट आपको बहुत पसंद आएगा। उसके बाद वो वहां से अपने घर जा रही होती है। तभी उससे एक लड़का लिफ्ट मांगता है और फोन उसे लिफ्ट दे देती है। वो लड़का उससे बताता है कि मैं अगले शहर जा रहा हूँ
और रास्ते में मेरी गाड़ी ख़राब हो गई है और आज की रात मैं यहीं बिताकर कल आगे बढ़ूंगा। तब फ़ोन उसे अपने घर चलने के लिए कहती है और वो दोनों घर पर पहुंच जाते हैं। वहां टेरी उनके सामने आता है। फ़ोन टेरी को कहती है कि ये मेरा नया दोस्त है और गाड़ी गैराज में लगाकर इनके लिए खाने का इंतजाम करो। ये कहकर वो दोनों अंदर चले जाते हैं। फिर टेरी गाड़ी को गैराज में ले जाता है। वो दोनों घर के अंदर आ चुके थे। फ़ोन उस लड़के को ड्रिंक लेने के लिए कमरे में जाने को कहती है, लेकिन उस कमरे में बहुत अंधेरा होता है, इसलिए वो लाइट जलाने के लिए एक बटन ऑन करता है और इधर बाहर से फोन भी एक बटन दबाती है, जिसे दबाते ही उस लड़के का सिर एक ही बार में उसके धड़ से अलग हो जाता है। उन सभी लोगों ने इस घर में कत्ल करने के हर इंतजाम कर रखे थे। फिर हम आंटली को देखते हैं जो दो लड़कियों के साथ मीट तैयार कर रही थी। तभी उससे कैंडी कहती है, आंटली आज मेरी गाड़ी रास्ते में खराब हो गई थी, टेरी उसे देखने गया है। तब स्काई कहती है कि वो जल्दी ही आ जाएगा आंटली, लेकिन आंटली कहती है जब तक वो वापस नहीं आ जाता तुम दोनों को ही घर का सारा काम करना पड़ेगा। और कहती है अब जाओ और जल्दी जल्दी मीट का इंतजाम करो, हमें कल तक कई डिलीवरी भी करनी है।
फिर दो लड़कियां मीट का इंतजाम करने घर से बाहर आती हैं। घर के बाहर आंटली और मैंगोलिया बैठकर बातें कर रही थी। दरअसल आंटली और उसकी लड़कियां कैनिबल थी। वो सब खुद भी इंसानी मीट खाते थे और लोगों को भी खिलाया करते थे। दूसरी तरफ टेरी कैंडी की गाड़ी देख रहा होता है जो कैंडी से रास्ते में खराब हो गई थी। इधर स्काई और कैंडी अपने नए शिकार को ढूंढ रहे होते हैं। तभी उन्हें एक गाड़ी तेजी से उनकी तरफ आती दिखाई देती है जिसमें चार लड़के होते हैं। वो दोनों उस गाड़ी को देखती हैं और गोली चलाकर गाड़ी के टायर को पंचर कर देती हैं, जिससे उन चारों दोस्तों की गाड़ी उस सुनसान जगह पर रुक जाती है। तभी उनके पास कैंडी और स्काई आ जाती हैं। वो इतनी खूबसूरत होती हैं कि चारों लड़के उन्हें देखते रह जाते हैं। फिर वो लड़कियां उन चारों लड़कों को अपने साथ चलने को कहती हैं। फिर वो चारों ही लड़के उनके साथ आंटली के घर में आ जाते हैं और आंटली उन चारों का काफी अच्छे से स्वागत करती है। दूसरी तरफ टेरी गाड़ी को मैकेनिक के पास लेकर आता है। तभी वहाँ एक ऑफिसर कायल आता है और आगे टेरी की हेल्प करने लगता है। तभी कायल को कार से इंसानों के कटे हुए पार्ट्स मिलते हैं और इधर आंटली खाने के लिए मीट तैयार कर रही थी और फिर वो मीट तैयार करके ले आती है। और फिर आंटली सभी से कहती है कि खाना शुरू करने से पहले सभी प्रार्थना करो। ये बोलकर वो प्रार्थना करने लगते हैं और फिर सभी मजे से खाना खाने लगते हैं। आंटली के घर में एक बहुत अजीब सा कमरा भी था जिसमें सिर्फ बेबी नाम की एक लड़की रहती थी। तब मैंगोलिया उस कमरे का दरवाजा खोल के कहती है कि चलो बेबी, खाने का समय हो गया और आज तो घर में मेहमान भी आए हैं। दरअसल बेबी दिमागी रूप से कमजोर थी। दूसरी तरफ सारे खाना खाते हुए बातें कर रहे थे। तब मैंगोलिया वहां पर बेबी को लेकर आती है और दूसरी तरफ ऑफिसर कायल टेरी से पूछताछ कर रहा था। तब टेरी कहता है, मुझे माफ कर दो, मैं आगे से किसी को नहीं मारूंगा। जो कत्ल आंटली और उन लड़कियों ने किए थे उन सब का इल्जाम टेरी ने अपने ऊपर ले लिया होता है। दूसरी तरफ मैंगोलिया बेबी को खाना खिला रही थी। खाना खिलाने के बाद मैंगोलिया और डोक बेबी को वापस कमरे में छोड़ने जाते हैं।
बेबी के कमरे में जंजीरों को देखकर डोक कहता है, ये कमरा तो काफी डरावना है, लेकिन मैंगोलिया उसकी बातों को अनसुना कर देती है। फिर वो डॉग को अपनी बातों में फंसाकर उसे जंजीरों में बांध देती है। उसे कुछ समझ में आता उससे पहले ही कैनिबल बेबी पीछे से उसकी गर्दन पर काट खाती है। उस बेचारे लड़के को पता नहीं था कि इस घर की सभी लड़कियां आदमखोर मतलब कैनिबल हैं। इधर जॉन को स्काई भी एक कमरे में ले आई थी और पोल भी फोन के पीछे एक कमरे में आ जाता है। फोन पोल को पहले अपने जाल में फंसाकर उसकी दोनों आंखें नोच लेती है। उसके बाद वो एक तेज धार वाले हथियार से उसकी जान ले लेती है। दूसरी तरफ जॉन को कमरे में एक कटा हुआ सर दिखता है, लेकिन इतनी देर में स्काई एक हुक के अंदर फंसाकर उसकी भी जान ले लेती है। जॉन बहुत ही तड़प तड़प कर अपना दम तोड़ देता है। अब बस लियो बचा था जो कैंडी के पास बैठा बातें कर रहा था।
आंटली के घर में बहुत सारे खतरनाक कमरे थे। लियो और कैंडी भी एक खास कमरे में आते हैं। कैंडी लियो को लिटाकर उसके शरीर पर रंग लगाती है और फिर सांपों के स्टैचू के पास जाकर नाचने लगती है। लियो उसे देख रहा था, तभी अचानक से उसके ऊपर सांप के दांत गिरते हैं जिससे वो मर जाता है। वो सांप के दांत कैंडी ने ही नाचते हुए उस पर गिराए थे। अब आंटली और उन लड़कियों के पास बहुत सारा मीट था। वो सारे इतना सारा मीट देखकर बहुत खुश थी। Next morning officer Kyle Terry को लेकर आंटली के घर पर आता है। वो आंटली और टेरी को पहले से जानता था क्योंकि आंटली के यहाँ का मीट पूरे शहर में फेमस था। वो घर में आकर आंटली को बताता है कि टेरी एक कातिल है और मुझे ये भी पता है कि वो दिमागी तौर से कमजोर है। ये सुनकर आंटली को बहुत दुख होता है और कायल आंटली को संभालता है। उसके बाद कायल आंटली से कहता है कि मुझे टेरी के बारे में हेडक्वार्टर में बताना पड़ेगा। तभी फोन कायल के लिए कॉफ़ी बनाने उठती है और वो इस बार भी कोई बटन दबाती है। फिर वो कायल को कहती है कि लगता है सिंक में कुछ फंस गया है, क्या आप मेरी हेल्प करेंगे? उसके बाद कायल उसकी हेल्प करने लगता है। तभी फोन फिर से एक बटन दबाकर कायल को पीछे से पकड़ लेती है। कायल का हाथ उस सिंक में बुरी तरह फंस जाता है और तभी आंटली उसे एक गन से गोली मारकर मार डालती है। और मूवी के लास्ट में हम देखते हैं कि सभी खूबसूरत कैनिबल लड़कियां अभी भी बिल्कुल सही सलामत थी। वो खुद भी इंसानी मीट खा रही थी और दूसरों को भी खिला रही थी। और यहीं पर इस कैनिबल मूवी का एंड हो जाता है। अगर एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watch.